खाने के लिए मेरी देवरानी का बोल इसको बोलते हैं भेंपला तो अभी मैं इसकी रिपेर कर रहे हैं देप सकते हैं आप सरसो होती है ना और उसको काच के फिर उसको तड़का लगाएंगे हम तो हमारी देवरानी जी है हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल सीमा चोहान में तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग हूपसो आप सबी अच्छे होंगे तो गाइस आपको मेरी तरब से प्यार भरी नमस्कार और सब बढ़िया न तो सबी जो है बढ़िया ही चाहिए तो अभी जो है ब्लॉग की स्टार्टिंग जो है वो हो रही है साड़े बारा वजे तो जो नई सब्सक्राइबर है तो उनको मैं बता दो मेरा नाम है सीमा चोहान और मैं हूँ ही माचल के डिस्टी कुलू के एक छ लूज मोशन तो अभी बनाने कितनी बार जो है वो जाके आ गई है पर एक्टीविटी जो है वो वैसी है इसकी यह देखिए तो एक्टीविटी में जो है अभी कोई भी नहीं है तो कल से इसकी तब यह थोल ठीक नहीं थी कल सुभर भी इसने जो है दो बार वांटिंग कर तो फिर उसके बाद वांटिंग नहीं हुई पर लूज मोशन जो है उसको लग गए तो कल भी इतने ज्यादा नहीं थे तो आज इसने जो है दो बार ऐसे पतली सी जो है पोटी कर दी है तो देखते हैं अगर ठीक नहीं हुई तो फिर हॉस्पिटल ही जाना पड़ेगा तो अभी जो है बाहर का मौसम जो है वो आज बहुत ही ज़्यादा खराब है तो अभी आपको बाहर का मैं मौसम जो हूँ दिखा देती हूं वैदर आज का तो भी जलते हैं बाहर अभी वैदर तो आपने देख लिया बाहर का वैदर जो है वो आज बहुत ही ज़्यादा खराब है तो बारिश जो है वो आने वाली है मतलब बीच में लग रही है भी रट रही है कुछ ऐसा ही है आज मौसम तो तो अभी जो है सबी जो है बैठे हुए हैं अपने कमरे में ही तो आज जो है इतना कुछ ज़्यादा है नहीं बनाने के लिए तो अभी जो है यहाँ पर अनाया देखिए अनायो क्या कर रहे हो आप? क्या कर रहे हो? क्या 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 बोलती रहती है इसकी कुछ समझ नहीं आती है बोलती तो है अपनी दर्प से तो पूरी कोशिश करती है बोलने के लिए पर आप में समझ नहीं आती है कि यह बोलती क्या है तो अभी चलते हैं हमारी देवरानी जी के पास तो वो क्या कर रहे हैं तो देखिए यहां पर ने तो एप्पीर cani लेकली मुवी कि इनने पूरा ठेटर बनाके रखका हुआ है तो यह दिखिया आजे कसी को परोसा हो अगया अज्ग कर फटल पारोस के लिदिया गोरींगे में आज़िया है के बात defensiveness कर दो मैं अंध?- अदल पैठ गई हूँ तो अभी जो है हमारी देवरानी जी को लग गया है नाइन मन्थ तो नाइन मन्थ जो है कम्प्लेट हो जाएंगे कब साथ को साथ फरवरी को साथ फरवरी को हो जाएंगे तो उसके बाद आपको खुश खबरी देंगे हम तो हमारी देवरानी जी को पूछते हैं कि उसको उनको मतलब कैसी वाली फीलिंग आ रही है कोई फीलिंग नहीं मतलब डर वगेर लग रहा है या कुछ ऐसा है या नहीं है तो हाँ वो अल्टरसाउंड वाली रिपोर्ट भी इनकी बिल्कुल ठीक आई है तो अभी इनोंने जो है उसुट्प बताया नहीं कि मेरा जो मतलब ब्लड गर्गूप है वो और आझे की और च्श्मेंट उनका पॉजट्व है तो अभी इन में जो है ठोड़ा सा वह वो गया है तो अब बाद में लगेगा पता रही क्या करना है करना और मो करना है क्या है यह एक बारे है वोँ सुई कहां से मिल गया आपको यह कहां से मिली है मेरी देव रानी का बोल इसको बोलते हैं बेंपला तो गाइज यहां पर देख सकते हैं आप यह देखिए तो बच्चो के बच्चे के लिए जो है वो तयारी जो है वो स्टार्ट हो गई तो आपके भी यहां पर ऐसे बनाते हैं यह देखिए दिखावला ये देखिए ये जो है वो कंबल से बनाया हुआ है तो इसको बाहर से जो है कवर किया हुआ है तो ये बच्चे के लिए बनाते हैं फिर बच्चे को जो है इसमें सुलाते हैं तो आपके भी ऐसे बनाते हैं तो बताईएगा कमेंट करके और यहां पर देख सकते हैं यहां पर जो है वो जो कपड़े वगिरा होते हैं तो उनको जो है अच्छे से साफ करके डिटॉल में जो है डालके वो साफ कर दिये हैं तो अनाय यहां मत लगो साफ करके जो है वो पहले ही रख दिये हैं तो अभी वस इन्होंने बैग किता बैग ही पैक करना है और जाना है ऑस्पेटल तो भी फिर बनाएंगे हम बाद की वीडियो तो अनाया जो है वो मना कर रही है गोदी से उतरने के लिए है ना चलो तो अब सब को ना सुना लो फिर गाना सुनाओ सब को गाओ अच्छा अनाया नाचती भी है ना चलो नाचो तो गाइस यहां पे है यह कड़बा सुन जो इसको मैं जो है अच्छी तरह से गुन रही हूं आम अमजी अभी देंगे अभी यह देखो अभी इसको ना पीस लेती हूं मैं और इसको दूंगी मैं अनाया को खाने के लिए इससे जो है वो फरक पड़ जाए तो अभी इसको हम ना बारीग बारीग पारेख पीस लेंगे तो फिर इसको ना थोड़ी सी पाने के साथ या चीने के साथ देंगे इसको खाने के लिए लिए तो गाइस देख सकते हैं हमारा जो चीम्नी चुला एा वो कूरी तरह से टूट गया था तो अभी मैं इसकी रिपेयर कर रही हूँ देख सकते हैं आप तो भी देख सकते हैं एक तो हमारे यहां की ना यह जो मिट्टी होती है यह अच्छी है इसके कारणी यह बार-बार जो है तोट जाता है क्या को सकते हैं यह की मिट्टी है ना वह थोड़ी सी रेष्ली जैसी है आप अब अब आप अब आप आप कैसा लग रहा है हमारा चुला कि अब अब आप अब को आप आप तो गाइस देख सकते हैं आप जो चुले की लिपाई है वो मैंने कर दी है ये देखिए ये सारा जो है यहां से ये पूरा टूटा हुआ था तो अभी मैंने फिर से जो है इसको नया कर दिया है ये देखिए तो अभी थोड़ा सो सूक जाएगा ना तो उसके बाद इसको इसकी लिपाई जैसी करेंगे हम तो अभी कर लेते हैं फिर और काम मेरे हाथ जो है वो बहुत ज़्यादा गंदे हो गए है नाखुन में नाखुन भी जो है वो सारे गंदे होगे इनको काटना पड़ेगा अब म नाया को भी सुलाना है तो अभी चलते हैं फिर दोते हैं तो हमारा चूला जो है वो बहुत अच्छा लग रहा है आज अब चलते हैं हाथ ही रठों लेती हों ओनिन नाया ने दबाई खाई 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 यूट बोल रहे हो आप अपर हंजी बोलते हैं हंजी नाया ने दवाई खाई हंजी बोलो बोलो नाया ने दवाई खाई नहीं खाई तो अब नाया सोई सोई करेगी नहीं नहीं गरेगी को सोई नहीं गरेगी नाया नहीं खाई शोजाएगी अब नाया जाई बाई मामा मुआ की शुकर मुआ मझी को आद वेरी गूड चलो इस्टेकर रहे हो आप का करें नाया भी सो जाएगी नाया भी सो जाएगी अभी सो जाएगी नाया नाया भी सो जाएगी गुट नाया भी सो जाएगी गुट नाया भी सो जाएगी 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 तो गाईज अभी सोके उठे थे तो देख सकते हैं बाहर मौसम जो है वो बहुत ज़्यादा खराब हो गया है तो बारिश जो है वो लग गई है देख सकते हैं आप तो गाईज देख सकते हैं यहाँ पे न मेरी देवरानी जो है वो काट रही है सरसो और साथ में पालक तो इसका आज हम बनाएंगे भुजी तो इसको जो है डारेक्ट हम तड़का लगाते हैं जैसे तड़का लगाते हैं वैसे ही और ये बहुत ही ज़्यादा स्वाधिस्ट बनता है खाने में तो अनाया क्या कर रही है तो अनाया भी हमारी उठ गी है तो यह खेल रही है बॉल की साथ तो यहां पे जली हुई है आग तो अभी हम सेक लेते हैं आग तो बाहर जो है वो मौसम जो है वो बहुत ज़्यादा खराब हो गया है यह देखी बाहर की मौसम तो गाइस देख सकते हैं अभी आ गई हूँ मैं रोम में कि अभी आई थी आटा गुदने के लिए तो भी आटा गुदने लेतें हैं तो आज बन रहा है है फिर मैं बनाऊंगी चपाती तो अभी के लिए इस वीडियो का end मैं यहीं पे कर देती हूँ तो आपको मेरी वीडियो जो है वो कैसी लग रही है तो प्लीज गाइस कमेंट करके जुरूर बताईएगा अगर कोई भी इसमें हमने improvement करा चाहते हैं आप या किसी वीडियो मतलब किस चेस में मैं वीडियो बनाऊं आप किस चेस में चाहते हैं तो यह आप पता सकते हैं तो अभी के लिए फिर बाइ-बाइ तो आज है हिमांचल डे तो आपको हिमांचल दिवस की बहुत बहुत सुप कामना है सभी को तो जो भी हिमांचल से है तो अभी के लिए फिर बाई बाई तो प्लीज गाइस मुझे सपोर्ट कीजिए यार इतना भी क्या बुरा कर दिया है मैंने किसी का तो प्लीज सपोर्ट कीजिए तो आपके सपोर्ट के बिना तो कुछ भी नहीं हो सकता है तो आपकी सपोर्ट की जो है वो बहुत ज़्यादा जरूरत है तो प्लीज गाइस सपोर्ट मी